तो इसको पहले तो हम धुल लेते हैं, तो क्योंकि काफ़ी मिट्टी लग गई है ये।
हेलो दोस्तों, देसी विकास एग्रो मशीन्स में आप सभी का स्वागत है। आज हम आप सभी को दिखाने वाले हैं एक mini rotavator machine जो देसी तरीके से bike engine पे बनाया गया था। तो हम लोगों ने इसको पहले बनाया था, तो इसको हम आप सभी को दिखाने वाले हैं कि अगर आप कैसे बना सकते हैं। तो एक एक पार्ट वैसे तो हम इसमें सब देसी तरीके से बनाया है, तो इसमें हम एक एक पार्ट आप सभी को बताने वाले हैं कि किस तरीके से आप इस मशीन को बना सकते हैं करते हैं। और आप सभी को हम एक एक चीज़ दिखाते हैं कि किस तरीके से बनाया गया है। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। और अगर वीडियो में कोई दिक्कत आ रही है या कुछ चीज़ें नहीं समझ में आई तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम बता देंगे आपको। और शुरू करते हैं। तो आप सब पहले तो हम इसमें दिखाते हैं ये इंजन, जो हमारा बॉक्सर का इंजन रखा हुआ है। तो ये बॉक्सर का इंजन हम दिखाते हैं। जैसे इसमें पहिया लगाया है हमने जो बनाया गया था, तो इसका चौड़ाई जो है वे ये हमारा साढ़े नौ इंच है, ये साढ़े नौ इंच है, इतना रख सकते हैं आप। और इसकी जो बैरिंग सीट है ये तो इसमें मतलब अपने हाथ से बना दिया था, और आप अगर लगाना चाहते हैं तो रेडीमेड भी आती हैं, रेडीमेड भी लगा सकते हैं। और पहिए की चौड़ान, अब पहिए की चौड़ान देखते हैं तो पहिए की चौड़ान हमारी एक फीट है। तो कोशिश करना है आप भी पहिए की चौड़ाई एक ही फीट रखना। और ये हो गया। अब हमारा साइलेंसर हो गया, तो साइलेंसर भी हम अपने हाथ से ही बनाया था छोटा, क्योंकि मोटरसाइकिल का काफ़ी बड़ा साइलेंसर होता है, तो उस तरीके से एडजस्ट करना थोड़ा दिक्कत वाला था, तो इसलिए हम साइलेंसर भी अपने अपने हाथ से बना दिया था। और अब बात करते हैं हम इसमें राउंड की। तो हमारा यहाँ से हमारा डायरेक्ट राउंड आता है मोटरसाइकिल के इंजन पर से इस शाफ्ट पे, और शाफ्ट पर से हमारा इस पे जाता है, और सेम से सेम राउंड हो करके हमारा यहाँ पे राउंड घटाने का सिस्टम बनाया था। तो यहाँ से हम लोग घटा देते हैं राउंड को, और इसके बाद बड़ा स्पाकेट, बड़ा स्पाकेट से छोटा स्पाकेट, छोटे स्पाकेट से फिर बड़े स्पाकेट पे, यानी कि काफ़ी राउंड घट जाता है, तो काफ़ी स्लो चलती है। और उसके बाद में ये हमारा यहाँ पे होती है एक फिर छोटी स्पाकेट, और यहाँ पे फिर छोटी स्पाकेट होती है। ये हमारी रोटावेटर शाफ्ट होती है, यहाँ से हमारी चैन इसमें चलती है। अब इसको हम खोल के नहीं दिखा सकते क्योंकि रिंच है नहीं इस समय, नहीं तो दिखा देते। और ये तो आप समझ गए होंगे। और चेंचेस भी आप देख सकते हैं, तो सारी एक इंची इंगल पे बनाया था, ये हमारा इंगल है, तो सारा इंगल हमने यूज किया है। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि इंगल पे बिल्कुल मत बनाना, क्योंकि जो एक इंची चौकोर पाइप आता है उस पे बनाना ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि ये इस पर उतना अच्छा नहीं काम करता है। तो अब ये हमारा देख सकते हैं इस साइड का जो पीछे का पल्ला है, ये इसको भी आप, हम तो एक ही फुट का बनाए हुए हैं, एक नहीं चौदह इंच का है, तो कोशिश करना अभी चौदह इंच का रखना इस तरीके से। ये चौदह इंच है और मिट्टी को गोलाई जो करेगा तो वो भी चौदह इंच तक ही करेगा। और वैसे मशीन की चौड़ाई की बात करें तो ये हमारी उन्नीस इंच तक है। मशीन की चौड़ाई उन्नीस इंच है और मशीन जो हमारी रोटर रोटर ब्लेड्स चलेंगी तो वो हमारी चौदह इंच के अंदर चलेंगी। तो इसके बाद में हम इसको थोड़ा पलट देते हैं और ये हमारा स्टैंड वो हैंडल हो गया। तो इस पर हम लोग हैंडल बांध देते हैं, लेकिन हमको थोड़ा काम था तो इसको हटा दिए थे। और यहाँ पे हमारा कार्बेटर फिल्टर लगा होता है तो इसी पे हमने बना के फिट किया था, लेकिन इस समय नहीं है तो उसको हम अलग यूज में ले लिया था। तो यहाँ से किक भी मारना बहुत ही आसान हो जाता है। और पेट्रोल टंकी, ये आप अगर इस तरीके की पेट्रोल टंकी लेना चाहते हैं, ट्रैक्टर में लगने वाला एक टैंक होता है छोटा सा, तो उसको हम इस इसमें यूज कर लिए हैं। और अब इसको हम ये हमारा अच्छा पल्ला हो गया। ये जो है ये आप लोग बना सकते हैं इस तरीके से, देख सकते हैं किस तरीके से बनाया गया है। और उसी में हम यहाँ पे वो पत्ती वेल्डिंग कर दिए हैं, गोल करके उसी में बैरिंग बिठा दिए हैं। उसी तरीके सेम उस साइड में किए हैं, इस साइड में भी किए हैं। और अगर आप इसको नहीं बना पाते हैं तो इसके लिए यहाँ पे रेडीमेड आते हैं, उनको भी यूज कर सकते हैं, तो वो काफ़ी आसान रहेगा। और ये हमारी एडजस्टिंग सिस्टम आपको बनाना है कि हमारी मिट्टी के मतलब गहराई कितनी लेके चलना है, इसी के हिसाब से मतलब चलेगा, तो इसको बनाना बहुत ही ज़रूरी है। तो अब इसको हम पलट के हल्का दिखा देते हैं इस तरीके से। हमारा रोटावेटर सिस्टम, ये हमारा रोटावेटर अंदर का सिस्टम है, फ़िलहाल तो सब जाम है। तो ये ब्लेड्स हमारी बनी हुई हैं, तो तीन ब्लेड्स उसमें लगी हैं, तो तीन इसमें है, तीन इसमें है, तीन इसमें ब्लेड्स हैं। लेकिन आप अपना अगर एडजस्ट करना चाहें तो एडजस्ट कर सकते हैं जिस हिसाब से बने। तो इस तरीके से पूरा मशीन आप लोग देख लिया। और अब जैसे रेडीमेड की ब्लेड, ये बैरिंग शीट्स की बात करते हैं तो ये हमारी रेडीमेड आती हैं, तो ये भी लगा सकते हैं। और अब इसमें की बात करते हैं तो ये हम अपने हाथों से बना के इसमें बैरिंग बिठा करके हमने बना दिया है, क्योंकि उस टाइम इतना इंफॉर्मेशन हमारे पास थी नहीं तो अपने हाथ से बनाना पड़ा था। लेकिन अब इस समय हमारे पास इस तरीके की बैरिंग शीट अवेलेबल हैं, तो हम लोग इनको यूज़ में ले रहे हैं। और अब बात करते हैं ब्लेड्स की, तो हमारी ये ब्लेड्स हो गई, तो इसमें ये ब्लेड है, ये तो हमारी इसके अंदर की है। इसका शेप आप देख सकते हैं किस तरीके से बनाया गया है। तीन इंच इधर है, तीन इंच इधर है।
शायद ये देख सकते हैं तीन इंच इधर है और तीन इंच इधर है। तो इस तरीके से ब्लेड बना दीजिए। और इसमें तो थोड़ा छोटी ब्लेड है, इसी तरीके से आप बनाइए मोटरसाइकिल पे अगर बना रहे हैं तो काफ़ी बेहतर रहेगा। और आप अगर आप बड़ी ब्लेड्स बनाना है तो ये ये इंगल है, इंगल को बीच से हमने फाड़ दिया था, फाड़ करके इसमें धार लगाना होता है, तो इसमें धार नहीं लगाए हुए हैं। और इसमें यहाँ पर धार लगा दीजिए, यहाँ पे होल कर दीजिए। इस तरीके से आप जो मोड़ने का तरीका है आप लोग देख सकते हैं, ये बाहर को फैली हुई है, तो इस तरीके से आपको मोड़ना है। इस तरीके से मोड़ करके आप ब्लेड्स बना सकते हैं। लेकिन हम इसको बड़ी मशीन में बनाने के लिए ब्लेड्स बनाए थे और ये हमारी मोटरसाइकिल पे है, तो आप इस तरीके का छोटा ब्लेड बनाइए, ज़्यादा बेहतर रहेगा। और बना भी इस तरीके का भी सकते हैं। और इसकी स्टार्टिंग भी काफ़ी बेहतर है। यहाँ से अगर किक मारना हुआ तो आसानी से पैर रख करके किक मार सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और तो आप लोग सारा सिस्टम देख लिया है। और ये हमारा जो इस पे सिस्टम है, ये ये हमारा स्टैंड दरअसल स्प्रे मशीन बांधने का है। अगर इसका वीडियो आप लोग देखना चाहें तो हमारे चैनल पे जा कर के वहाँ पे दो इसका वीडियो पड़ा हुआ है, तो वहाँ से भी देख सकते हैं। तो इस पर स्प्रे मशीन बंधा हुआ था, इस पर से चैन चढ़ जाती है, चैन चढ़ा करके स्प्रे मशीन का भी काम कर लेते थे इस पर, तो उसके लिए सिस्टम है। और ये हमारी चैन इस पर से थोड़ा स्पीड में चलती थी, तो यहाँ से हमारी चैन उतर जाती थी, तो इसके लिए हमको ये सिस्टम बनाना पड़ा था क्योंकि ढीली चैन रहती थी, तो इसको हमने इस तरीके का सिस्टम बना दिया ताकि चैन ना उतरे। तो इस पर हमारी मशीन बन जाती थी, इसमें एक लीटर तक पेट्रोल भी आ जाता था, तो इसको बहुत ही आसानी से हम लोग चला रहे थे, काफ़ी अच्छा काम कर रहे थे। तो हम लोग बैंगन की खेती कर रहे थे, तब हमने इस मशीन को बनाया था और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया। तो वो भी वीडियो हमारे यूट्यूब पे पड़े हुए हैं, हमारे चैनल पे जा कर के देख सकते हैं। खेत में किस तरीके से बैंगन के खेत में हम लोगों ने इस मशीन का यूज।